Himalaya Quista Pro has superior protein wear The healthy way to fitness उसके सुरक्षा और संड्रक्षन को लेकर जो उपाई किये गए हैं वो वैसे ही बर्करार रहेंगे ना वहां पर वजू की जा सकती है साथ ही यह कहा गया है कि नुमाज को लेकर जो सारी विवस्ताइश चल रहे हैं वो वैसे ही चलेंगे तिलाल दूसरा मसला यह था जो सर्वेक्षन के लिए आयोग गठित करने के बाती उसे चुनोती दी गई थी चुकि सर्वेक्षन का सारा काम हो गया है तो यह याचिका अपने आप में अब निश्प्रभावी हो गई है लेकिन मुस्लिम पक्षकारों का यह कहना था कि याचिका अभी निश्प्रभावी नहीं हुई है क्योंकि उनकी याचिका का एक हिस्सा था एक अंग्ष था जिसमें उन्होंने सर्वेक्षन आयोग को चुनोती दी थी उस कमिटी को चुनोती दी थी लेकिन उन्होंने सबसे बड़े उनकी अर्जी जो उसमें है वो यह है कि उपासनास्तल कानून उसके उल् कोट में यानवापी को लेकर अलग-अलग याचिकाएं चल रही है। कोई जिला अदालत में है कोई सबीघ can जा जा और उसकी सुनवाई एक साथ हो, इस पर सुप्रीम कूट ने साफ किया, सुप्रीम कूट की इस विशेश पीड़ने, जिसमें चीफ जस्टिस जिसके अगवाई कर रहे हैं, जिसमें जस्टिस सौरिकान थें, और जस्टिस प्येस नर्सिम्हन हैं, इस स्पीड़ने ये वो फैसला लेने में सक्षम है लहाजा उन्हें फैसला लेने दिया जाए और हाई कोट में जो मामला चल रहा था इलाबाद हाई कोट में वो मामला आगे सुनवाई के लिए टल गया है तो फिलाल बड़ा आदेश सुप्रिम कोट का ये कि अगले आदेश तक ग्यानवापी प कारीक देकर आगे बढ़ाई ये 12 नौंबर को समाप्त हो रही थी लाज़ा हिंदू पक्षकारों का ये कहना था कि अवाधिस समाप्त होने से पहले सुप्रिम कोट बाकाइदा बाजाबता इसे आगे बढ़ाए और इस पर अपना अपना आदेश सुनाए सुप्रिम कोट अगले आदेश तक इसे जारी रखने के बाद कहिए यानि अगले आदेश तक या था इस्तित यूही बरकरार रहेगी संजेश अर्मा दिल्ली